हे गाइस, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. So guys, आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ एक ऐसा इफ़ेक्टिव रेमेडी जो कि आप यूज़ करके आपकी फेस की, आपकी बॉडी की सारे पिंपल्स को रिड्यूस कर सकते हो, प्लस उसका जो ज़िद्दी मार्क है उसको भी आप रिमूव कर सकते हो। गाइस, मुझे बहुत सारे फ्रेंड्स ने कमेंट की कि मैम एक ऐसा रेमेडी शेयर करो जिसे हम यूज़ करके बॉडी की, फेस की पिंपल्स को रिड्यूस कर सकते हैं। सो गाइस, आज मैं मेरे उन दोस्तों के लिए लेके आई हूँ एक ऐसा इफ़ेक्टिव रेमेडी जो आप यूज़ करके आपकी फेस की, बॉडी की जो भी पिंपल्स एक्ने है उसको रिड्यूस कर सकते हो, साथ ही उसका जो मार्क है उसको भी रिमूव कर सकते हो।
तो चलिए आप हम रेमेडी को बनाना स्टार्ट कर देते हैं।
सो गाइस, इस रेमेडी को बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए होगी one teaspoon of neem powder, one teaspoon of orange peel powder, half teaspoon of turmeric powder, two teaspoon of curd मतलब दही, plus one teaspoon of rose water. Guys, इसमें जो नीम पाउडर है, नीम पाउडर में anti bacterial and anti fungal properties है जो कि आपकी बॉडी की पिंपल्स से फाइट करके आपकी बॉडी से पिंपल्स को रिड्यूस कर देगा। साथ ही गाइस, इसमें जो ऑरेंज पील पाउडर है, ऑरेंज पील पाउडर में विटामिन सी है जो फेस के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है, स्किन के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है। ये आपकी स्किन से डार्क स्पॉट को रिमूव करके आपकी स्किन को ग्लोइंग बनाएगा। साथ ही गाइस, इसमें जो टर्मरिक पाउडर है, टर्मरिक पाउडर एक नेचुरल एंटीसेप्टिक है जो कि आपकी फेस से पिंपल्स एक्ने को रिमूव करेगा एंड उसका जो मार्क है उसको भी रिमूव करेगा, प्लस आपकी स्किन को एक नेचुरल सा ग्लो देगा। साथ ही गाइस, इसमें जो कार्ड है, कार्ड में anti fungal and anti bacterial properties है जो कि आपकी स्किन से पिंपल्स एक्ने को रिड्यूस कर देगा। प्लस गाइस, इसमें जो रोज़ वाटर है वो आपकी अनइवन स्किन टोन को इवन करेगा। सो गाइस, इसीलिए आप हम इसमें थोड़ा सा वाटर ऐड करके इन सारे इंग्रेडिएंट को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। सो गाइस, देखिए रेमेडी बिल्कुल रेडी हो गई है। तो चलिए आप हम बात कर लेते हैं इसको कैसे यूज़ करना है उसके बारे में। सो गाइस, नहाने से वन आवर पहले आप इस पेस्ट को अपने बॉडी पर लगा लीजिएगा एंड वन आवर बाद अच्छी तरीके से नहा लीजिएगा। एंड गाइस, आप इस रेमेडी को ठीक इस तरीके से हफ्ते में कम से कम दो बार यूज़ कीजिएगा। एंड गाइस, अगर आपको बहुत ज़्यादा पिंपल्स देखने का प्रॉब्लम है तो आप इस रेमेडी को रेगुलर भी यूज़ कर सकते हो। एंड लगातार वन मंथ यूज़ करने के बाद आप खुद ही देख पाओगे आपकी बॉडी का जो भी पिंपल्स एक्ने है वो रिड्यूस हो गई है, साथ ही उसका जो मार्क है वो भी रिमूव हो गई है।
गाइस ये जो रेमेडी है ये बिल्कुल नेचुरल है तो ये रिजल्ट देने में थोड़ा बहुत टाइम तो लग ही जाएगा। एंड गाइस इसका कोई भी साइड इफेक्ट भी नहीं है एंड ये ऑल स्किन टाइप का है, प्लस ये मेल फीमेल बहुत यूज़ कर सकते हो। सो गाइस इसी के साथ आज की वीडियो बस इतना ही था। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को like share comment, plus guys अगर आप मेरे चैनल पर नई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you.